नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सूरज अग्रवाल। आप देख रहे हैं आपका प्यारा YouTube channel gardening is my passion का हिंदी वर्सन। दोस्तों, आज मैं आपको दिखाऊंगा एक बहुत सुंदर जानकारी जिसमें आप दिखाऊंगा मैं snake plant की आप प्रोपागेशन कैसे कर सकते हैं आप, और बहुत आसान तीन तरीका मैं बताऊंगा आपको। snake plant या सेंसिवियरा भी कहते हैं इसको, इसको मदर इन लॉस टांग भी कहते हैं। ये जो पौधा है बहुत खूबसूरत पौधा है, एयर प्यूरीफाइंग प्लांट है। इसके लंबे पत्ते होते हैं, मोटे और बहुत हार्ड प्लांट होता है, कोई भी जगह पर ये ग्रो हो जाता है। और इसके जो पत्ते देखिए, पत्ते बहुत मोटे तरह के, साइड में जो है एजेस में पीले कलर का एक बॉर्डर होता है ये, और ये बहुत खूबसूरती प्रदान करता है इस पौधे को। और ये सीधे मिट्टी से नीचे सीधे ऊपर खड़ा होता है, इसका कोई ब्रांचेस नहीं होते, इसके जो स्टेम होती है वो नीचे होती है, इससे ये पौधे निकलते हैं। थोड़े पत्ते ये देखिए, इसमें कलर अभी तक आया नहीं है, और जो पत्ते बड़े हो गए इसमें थोड़ा पीला कलर का एजेस में बॉर्डर आता है, बहुत खूबसूरत लगता है, काफ़ी अच्छा। और ये छोटा वैरायटी है, ये ड्वार्फ वैरायटी, इसमें ये ग्रीन कलर का पत्ता आता है, एक में होता है वेरीगेटेड, एक में होता है येलो कलर का एजेस होते हैं साइड में, बहुत खूबसूरत। ये देखिए एक स्पीसीज, ये भी सेंसिवियरा, ये sanseviera cylindrica कहते हैं इसको। ये गोल, ये मोटोल, ये जो दे, देखे पाइप की जैसे लगते हैं, ये ऊपर खड़े होकर निकलते हैं। ये ये भी सेंसिवियरा की एक बहुत अच्छी स्पीसीज है, ये भी आप ग्रो कर सकते हैं आप। और इसका मैं दिखाऊंगा आपको तीन तरह से कटिंग कर सकते हैं आप, डिवीजन के थ्रू से कर सकते हैं, या फिर आपको इसका जो पत्ते के है, पत्ते को छोटे छोटे पीसेस में काट ले, छोटे छोटे टुकड़े टुकड़े करके उसको भी आप ग्रो कर सकते हैं। और इसको एक एक जो पत्ते के आप ग्रो करेंगे, चार चार इंच के आप कटिंग इसको ग्रो कर ले, उसको आप मिट्टी में गाड़ दें, और गाड़ने के बाद आपको करीब तीन चार महीने पर उसका रखना पड़ेगा, और नीचे से स्प्राउट होकर निकलेगा पत्ता, नए पौधे निकलेंगे। वो भी बहुत अच्छा तरीका है। एक तरीका है कि आप इसका जो स्टेम है, जो राइजोम है, उसको पोर्शन आप रख लें, काट लें छोटे छोटे पीसेस में, फिर उसको आप ग्रो कर सकते हैं। तो मैं आपको आपको पहला तरीका दिखाता हूँ। अगर आपको येलो एजेस चाहिए साइड में, तो इस तरह से आप इसके स्टेम से, इसको नीचे से हिस्से से आपको काट लें। काटने के बाद इसको निकाल ले आप जहाँ जहाँ, क्योंकि जहाँ पर भी एक पौधा लगाएंगे साल भर में तीन चार पाँच पौधे निकल आते हैं। इसका पप्स कहते हैं, पप्स साइड से निकल आते हैं। इस पप्स को आप स्टेम से पोर्शन से काट के हटा लें। हटाने के बाद इसको आप ग्रो कर लें गमले में, तो ये काफ़ी अच्छा ग्रो करेगा। और इसके येलो एजेस भी आएंगे, नए पत्ते जो आएंगे बॉर्डर में येलो कलर का, पीला कलर का एजेस भी आएगा। अगर आप दिखाता हूँ मैं एक एक करके तरीका आपको, छत में लेकर चलता हूँ मैं, वहाँ दिखाता हूँ आपको, तीनों तरीका दिखाऊँगा कैसे प्रोपागेट करते हैं। दोस्तों आपका स्वागत है यहाँ पर, और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने काफ़ी सारे पौधे निकाल कर रखे हैं, टहनी के काट के लाया हूँ। और इसके जो साइड में देख रहे हैं आप येलो एजेस है, पीले रंग का बॉर्डर है। और इस तरह का चाहिए आपको तो पूरा स्टेम समेत, पत्ते समेत, पूरा पत्ता समेत इसको ग्रो करना पड़ेगा। कोई भी गमले में ले लें, मिट्टी का गमला होगा तो अच्छा होगा। नीचे मैंने चीप लगा देता हूँ इसके नीचे, और मिट्टी आप कोई भी गार्डन सॉइल ले लें और उसमें ट्वेंटी परसेंट कॉम्पोस्ट दे दे तो अच्छा रहेगा। इस तरह से आप मिट्टी में गार के इसको पौधे को लगा सकते हैं। आप ये इस तरह से एक साल में ये पौधा बड़ा होकर इसमें तीन चार पफ्स भी निकल आएंगे और काफ़ी खूबसूरत हो जाएगा। ये देखिए, मैं दूसरा तरीका दिखाता हूँ। इसका जो स्टेम है राइजोम, इसको आप काट लें, पौधे को तो आप लगा लें, और ये जो स्टेम का कटिंग है, इस कटिंग को हम मिट्टी में जैसे अदरक को ग्रो करते हैं, अदरक जैसे ग्रो करते हैं, उस तरह से इसका जो स्टेम का पोर्शन है, राइजोम का पोर्शन है, इस राइजोम को हम मिट्टी में दबा देंगे। दबाने के बाद मिट्टी से भरने के बाद इसमें पानी डाल देंगे और कुछ दिन बाद इसमें से स्प्राउट होकर इसमें से पत्ते निकल आएंगे बाहर, उससे आप नए पौधे ग्रो कर सकेंगे। ये दूसरा तरीका है। और तीसरा तरीका है कि आप इसको जो है पत्ते को काट ले छोटे छोटे पीसेस में, और करीब पत्ते के काटने के बाद ये मैं दिखाता हूँ आपको तरीका पत्ते से कैसे ग्रो कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा खूबसूरत तरीका है। और कोई भी आप पत्ता कहीं भी से भी ले आए और इसको आप जहाँ जहाँ के काटे, चार या पाँच इंच की जो कटिंग लेंगे आप, ऊपर का हिस्सा ऊपर लिख दें वन टू टू दो तीन चार, जितने भी कटिंग करेंगे उसमें ये नंबर लिख लें ताकि आपको पता चले पोलैरिटी, ऊपर का हिस्सा कौन सा है, नीचे का हिस्सा कौन सा है, क्योंकि नीचे का हिस्सा मिट्टी में दबाना है, ऊपर का हिस्सा ऊपर रहेगा। तो ये मैं काट लेता हूँ अच्छी तरह से, बाद में आपको पता नहीं चलेगा अगर आप लिख कर नहीं रखेंगे तो कौन सा नीचे वाला हिस्सा है कौन सा है। ये देखिए, इसका नीचे वाला हिस्सा और ऊपर वाला हिस्सा एक ही तरह का दिखता है। तो आपको नीचे का हिस्सा मिट्टी में दबाना है, ऊपर का हिस्सा ऊपर रहना है, नहीं तो क्या होगा, आपकी जो रूट है वो ग्रो नहीं होगी, आपके पौधे ग्रो नहीं होगा। तो ये पोलैरिटी मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है। ये चार कटिंग मैंने ले ली है, करीब पाँच इंच की ये कटिंग है, और इसको मैं दबा दूंगा, एक से दो इंच आपकी मिट्टी में दबा लें और ऊपर का हिस्सा मैं ऊपर रख दूंगा। और ये देखिए मिट्टी का मैंने सेम मिट्टी लिया हूँ, इसमें गमले में चिप्स डाल देता हूँ जहाँ नीचे छेद है। और उसके बाद जो सॉइल मिक्स है मेरे पास 80 परसेंट और 20 percent, eighty percent garden soil, 20 percent compost मिला हुआ। अगर आप चाहते हैं सिर्फ गार्डन सॉइल में तब भी आपका ये पौधा ग्रो हो जाएगा। और इसको खाद भी ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती, बहुत बहुत ही हार्डी प्लांट है ये, और इसको ग्रो करने में आसान होता है। ये इंडोर भी रख सकते हैं आप, आउटडोर भी रख सकते हैं। इंडोर रखने से तो एयर प्यूरीफायर का काम करता है। ये जो चार पीसेस मैंने लिए, देखिए ये ऊपर का हिस्सा है, नंबर जहाँ पर लिखा है मैंने, और नीचे का हिस्सा मैं दबा देता हूँ, एक से डेढ़ इंच नीचे दबा देता हूँ। ये मैं पोलैरिटी मेंटेन कर रहा हूँ क्योंकि पोलैरिटी मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप पोलैरिटी मेंटेन नहीं करेंगे, ऊपर का हिस्सा ऊपर और नीचे का हिस्सा नीचे नहीं करेंगे तो ये इसमें रूट नहीं ग्रो करेगी। ये देखिए नीचे का हिस्सा मैं दबा देता हूँ नीचे। इस तरह से एक पत्ते से मैंने चार कटिंग ली है। चार कटिंग लेने के बाद इसको मैं मिट्टी में दबा देता हूँ। इसको बाद इसमें मैं पानी डाल दूंगा और इसको मैं सेमी शेड में रखूँगा करीब सात दिन। और सात दिन बाद ही इसको बिल्कुल धूप में और बारिश में, पानी में, ओपन एयर में बिल्कुल रख दूंगा। और इस तरह से करीब चार महीने लगते हैं इसमें नए नए पौधे निकलने में। और इसमें मैं पानी डाल देता हूँ, अभी पानी डाल के रख देता हूँ। इसको मैं सेमी शेड में रख दूंगा करीब सात दिन। उसके बाद बिल्कुल धूप में, पानी में, बारिश में, ओपन एयर में इसको रख दूंगा पौधे। ये देखिए एक नंबर तरीका है जिसमें मैंने पूरा स्टेम लगाया, दूसरा सिर्फ इसमें राइजोम में स्टेम को ग्रो किया है, और तीसरा जो है इसमें मैंने पत्ते की कटिंग ली है। पत्ते की कटिंग मैंने एक पत्ते से चार पत्ता का हिस्सा करके इसमें ग्रो किया है। और इस तरह से तीनों तरीके से आप प्रोपागेट कर सकते हैं। तीनों तरीके बहुत ऑथेंटिक तरीका है, अगर आप ध्यान देखें। ये देखिए मैंने दो महीने पहले इसमें कटिंग इसी तरह से ग्रो की थी। अब देखता हूँ कितनी रूटिंग इसमें हुई है, मिट्टी से मैं निकालता हूँ इसको।
ये देखिए, ये रूटिंग हुई है, ये नीचे से ये बिल्कुल साफ दिखाई दे रही है आपको, ये रूटिंग हुई है। हालांकि ज़्यादा रूटिंग नहीं है, इसमें से मैं दिखाता हूँ कि कितनी रूटिंग हो रही है। और ये देखिए, ये भी रूटिंग हुई है, लेकिन बिल्कुल शुरू हुई है अभी, ज़्यादा रूट हुई नहीं है। और अगले दो महीने में बिल्कुल इसमें से पौधे निकल आएंगे और बहुत अच्छा पौधा इसमें से नीचे छोटे से ग्रो होगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मैं दिखाता हूँ, चार महीने पहले मैंने कटिंग की थी और कटिंग करने के बाद यहाँ पर रख दिया था मैंने, और रखने के बाद इसको मैं निकाल के दिखाता हूँ आपको। ये देखिए, इसमें काफ़ी सारे जो नए नए पौधे हैं, ये पौधे निकल कर आए हैं इसमें से। और आपको मैं फ़र्क दिखाता हूँ कि नॉर्मल जो टोटल लंबा पत्ता और स्टेम समेत ग्रो करने में इसमें क्या फ़र्क है। ये देखिए, और ये देखिए मैं दिखाता हूँ आपको, इसमें से निकाल के दिखाता हूँ क्या क्या स्थिति है। ये देखिए ओरिजिनल पत्ता था जिसको मैंने ग्रो किया था, ये नए नए पौधे इसमें से निकल आए हैं। ये देखिए, ये पौधे के जो है नए पत्ते, इसमें ध्यान रखिए कि इसमें पीला बॉर्डर नहीं है, नया जो पत्ता निकला है कटिंग से इसमें पीले बॉर्डर नहीं है। और ये देखिए, ये ओरिजिनल पौधा है, इसमें से नए पौधे निकल आए हैं और एक एक में से तीन तीन चार चार नए नए पौधे निकल कर आए हैं। और ये तीन तीन चार चार पौधे आप सेपरेट करके इसको आप अलग से गमले में ग्रो कर सकते हैं। और मैं निकाल के दिखाता हूँ इसको एक गमले से। ये देखिए, इसकी मिट्टी झाड़ देता हूँ। मिट्टी झाड़ने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ मिट्टी के पत्ते के जो ओरिजिनल पत्ता है उसके नीचे से कहाँ होता है। पानी में थोड़ी मिट्टी को मैं घोल लेता हूँ ताकि इसमें से मिट्टी निकल आए। और ये देखिए, मैं मिट्टी को पूरा घोल के इसमें निकाल देता हूँ। अब आपको साफ दिखाई देगा कि पत्ते के नीचे से कहाँ से स्टेम ग्रो हुआ, कैसे ये छोटे छोटे जो नए पौधे हैं, ये नए पौधे कैसे ग्रो किए हैं। तो ये देखिए, मैं निकाल के दिखाता हूँ आपको बिल्कुल। ये देखिए कितना साफ दिखाई दे रहा है। ये पत्ते के नीचे से हिस्से से नए स्टेम ग्रो किए, नए स्टेम करने के बाद ये पौधे एक दो तीन चार, एक ये है दो तीन चार, चार पौधे इसमें से नए निकले हैं। इसको आप तोड़ तोड़ के अलग भी लगा सकते हैं, इसको आप ग्रो कर सकते हैं। एक साथ चार पौधे हो गए आपके, एक पत्ते की कटिंग से आपके चार पौधे हो गए। ये मैं दूसरा गमला भी निकाल के दिखाता हूँ। ये इसकी मिट्टी झाड़ देता हूँ ताकि आपको साफ दिखाई दे कि रूटिंग कहाँ से हो रही है, शूटिंग कहाँ से हो रही है। और ये देखिए, देखिए, ये देखिए बिल्कुल साफ हो गया। ये देखिए, यहाँ से काफ़ी सारे रूट्स है, यहाँ पर से स्टेम निकले हैं, इसमें से भी दो तीन पौधे इसमें भी ग्रो हो गए हैं। और ये देखिए ओरिजिनल सूट है, इसमें पीले कलर का बॉर्डर है, लेकिन जो नया पत्ता है इसमें ध्यान दीजिए, उसमें कोई पीले कलर का बॉर्डर नहीं है पत्ते में। तो आप पत्ते से अगर कटिंग करके ग्रो करेंगे तो पीले कलर का बॉर्डर नहीं आएगा। अगर आप पूरे पत्ते और स्टेम समेत ग्रो करेंगे तो उसमें जो नए पत्ते आएंगे उसमें पूरे पीले कलर का बॉर्डर आएगा। ये जो है मिट्टी जो गमले में डाल के मैं ये नए जो पौधे हैं इसको मैं फिर से ग्रो कर देता हूँ मिट्टी में। थोड़ा बड़ा गमला लिया हूँ ताकि इसको ग्रो होने में अच्छी से, हालांकि इसको ज़्यादा जगह नहीं चाहिए। इसको मैं फिर से बिठा देता हूँ और इसको ग्रो कर देता हूँ। अगर आप चाहते हैं इस तरह से भी ग्रो कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि ये जो नए पौधे ग्रो किए, नए जो पौधे पप्स निकले हैं उसको मैं अलग करके नए से ग्रो करूँगा। ये देखिए पप्स को आप तोड़ लीजिए नीचे से, ये तोड़ लीजिए स्टेम की पोर्शन से, और आप अलग से गमले में चाहते हैं एक एक पौधे को एक एक गमले में या दो पौधे को एक गमले में आप लगा सकते हैं। ये मैंने दोनों पौधे को इस गमले में लगा देता हूँ और आपके बिल्कुल दो नए पौधे तैयार हो गए हैं आपके। जो snake plant है, जो मदर इन लॉस टांग प्लांट है, और इसको जो गया फिर मैं फिर से इसको लगा देता हूँ जहाँ से मैंने तोड़ा था ओरिजिनल पत्ता, उसमें से हो सकता है कि और भी कुछ इसमें से स्टेम निकल कर आए और नए पौधे इसमें से बन जाए। और ये जो एक पोर्शन है ये बाकी रहा था, मैंने उसको भी ग्रो कर देता हूँ। तो इस तरह से आप मदर इन लॉस के टांग की आसानी से प्रोपागेट कर सकते हैं और इसमें कोई भी खर्चा नहीं है। और ये जो कॉस्टली बाज़ार में हालांकि काफ़ी कॉस्टली बिकता है, एक पौधा लाइए, एक पत्ते से आप चार पाँच कटिंग कीजिए, एक एक कटिंग से आपका तीन चार पौधा नया ग्रो हो जाएगा। और इसमें अब मैं पानी डाल देता हूँ। पानी डालने के बाद इसको मैं सेमी शेड में रख दूँगा करीब पाँच छः दिन सात दिन। उसके बाद इसको बिल्कुल धूप में ओपन एयर में इसको रख दूँगा, धूप में बारिश में कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो आप आसानी से इसको ग्रो करिए, मदर इन लॉस टांग या फिर snake plant को आप इस तरह से ग्रो कीजिए, कटिंग कीजिए, प्रोपागेट कीजिए, बहुत आसान तरीका है। और ये तीनों तरीका मैंने बताया, तीनों तरीका आप अपनाइए, तीनों तरीका में आपको उम्मीद है सफलता मिलेगी, क्योंकि ये बहुत हार्डी प्लांट है, इसको ज़्यादा खाद नहीं चाहिए, पानी भी ज़्यादा नहीं चाहिए, तो ये बहुत अच्छा पौधा है। तो उम्मीद है ये वीडियो पसंद आया, पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Gardening is my passion Hindi भाषा में अगर नया है तो ज़रूर से सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं इस तरह के चैनल में वीडियो लाता रहता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद इस चैनल में आने के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया। आप देखते रहिए, मैं नया नया।